हमारे देश में एक झूठ फैलाया जा रहा है और वो झूठ आप तक भी पहुंची होगी व्हाट्सएप के जरिए। और ये झूठ ये है कि ContractFarming से हमारे देश के किसानों की आय दोगुनी हो जाएगी, वो बहुत अमीर हो जाएंगे। मैं हूं अनिंद्य चक्रवर्ती, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और इसी झूठ का पोल खोलेंगे, हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। आपने पेप्सी का तो नाम ही सुना होगा, कोल्ड ड्रिंक बनाती है कंपनी है, लेकिन साथ में एक और चीज बनाती है, आपने खाया भी होगा, और वो है लेज के चिप्स, आलू के चिप्स। जो आप पैकेट खोलते हैं तो आपको देखेंगे कि सारे आलू बिल्कुल सेम साइज के। कैसे मिलता होगा इनको ऐसे आलू? क्योंकि मैं जब मेहमानों के लिए दम आलू बनाने की कोशिश करता हूं और मैं हमारे यहाँ पे जो सब्जी वाले हैं उनको फोन लगाता हूं और कहता हूं पवन यार मुझे जो आलू है ना बिल्कुल सेम साइज के देना। पवन मेरा यार है तो वो भी बोरी खोल के बिल्कुल कोशिश करता है सेम साइज के आलू मुझे दे दे, लेकिन ऊंच नीच तो होता है क्योंकि बोरे में आलू जो आते हैं सब अलग अलग साइज के होते हैं। तो आप सोचते होंगे कि पेप्सी वालों को या कोई भी चिप्स कंपनी को ऐसे सेम साइज के आलू कहां से मिल जाते हैं? ContractFarming से। जी हां, पेप्सी ने कई राज्यों में वहां के किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया हुआ है और वहां पर क्या होता है, पेप्सी उनको अपनी स्पेशल बीज देती है आलू उगाने के। आ, किसान आलू उगाते हैं और वो जो उपज होता है वो पेप्सी को ही बेचते हैं। पंजाब में आप देखेंगे तो पिछले दो दशक से पेप्सी लगातार वहां पे आलू उगा रही है और वो आलू खरीदकर उससे पोटैटो फ्राइज बनते हैं, पोटैटो चिप्स बनते हैं। अब आ, वहां पर कुछ लोग कहते हैं, जो विशेषज्ञ हैं, वो कहते हैं कि इससे पंजाब में एक पोटैटो रेवोल्यूशन आ गया है, जिसको आप कह सकते हैं आलू की क्रांति। बड़े किसान भी कुछ हैं जो कहते हैं कि हमारे लिए बहुत अच्छा हुआ है, लेकिन छोटे किसान जितने भी सर्वे हुए हैं सब कहते हैं ये ContractFarming से बड़े किसान को फायदा होता है, हमें कोई फायदा नहीं होता है। पेप्सी ही नहीं, आप कोई भी बड़ी कंपनी ले लेंगे तो सभी कंपनियां बड़े किसानों के साथ ही डील करना चाहती है, कॉन्ट्रैक्ट करना चाहती है, वो छोटे किसानों को इग्नोर कर देती है। इसमें कंपनी का कोई दोष नहीं है, क्योंकि कंपनी का काम क्या होता है, उनका क्या काम होता है, मुनाफा बनाना, मुनाफा दिखाना। वो यहाँ पर किसान के भले के लिए खेती करने नहीं आए हैं, किसान के भले के लिए ContractFarming नहीं करने आए हैं, वो मुनाफा कमाना चाहती है। अब आप देखिए कि चिप्स के लिए अगर एक टाइप का आलू है, स्पेशल बीज है जिसको पेप्सी ने रजिस्टर भी कर रखा है, तो बीज किसान को देना पड़ता है, साथ में जो इनपुट होते हैं जैसे फर्टिलाइजर हुआ, कीटनाशक हुआ, ये भी सस्ते में एक टाइप का डिस्काउंट पर किसान को देती है पेप्सी। साथ में टेक्निकल जितनी भी जानकारी होती है कि इसको उगाना कैसे, अलग टाइप का बीज है, इसको उगाने का तकनीक भी अलग होता है, ये भी सपोर्ट पेप्सी देती है। हर 15-20 दिन में, एक महीने में आकर सर्वे करती है कि ठीक से हो रहा है या नहीं। तो क्योंकि आलू तो उसी साइज का लेना है उनको, छोटे अगर आलू हो गए तो वो खरीदेंगे नहीं, तो इसीलिए इस पे खर्चा ज़्यादा है, टाइम ज़्यादा लगता है। अब अगर एक किसान के साथ आप कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, एक किसान के साथ डील कर सकते हैं, उसके जगह आपको बीसों किसान के साथ करना पड़ेगा, तो आप कौन सा चूज करेंगे? एक ही किसान ना। इसीलिए जहां जहां पर भी ContractFarming हो रहा है वहां वहां पर एक तरीके की उल्टी गंगा बह रही है। उल्टी गंगा मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि आप देखिए कि हमारे देश में जब भी जहां पर भी धान हो या गेहूं हो या दालें हो, जहां पर भी ये उगाए जाते हैं, क्या होता है कि बड़े जो फार्मर हैं, बड़े किसान हैं, वो छोटे फार्मर्स को, छोटे किसानों को बटाई में अपना खेत दे देते हैं या खेत का एक हिस्सा दे देते हैं। कहते हैं कि आप इसमें उगाइए, जो भी बन रहा है, फसल बन रहा है, उसका एक भाग मुझे दे दीजिए। यानी खेत उनका है लेकिन काम कोई और कर रहा है और उसका एक पार्ट उनको मिल रहा है। जहां जहां ContractFarming हो रही है, क्योंकि ये लार्ज स्केल होता है, यहां पर मशीन का यूज ज्यादा होता है, खर्चा ज्यादा होता है, लोगों की जरूरत कम होती है, वहां वहां बड़े किसान क्या कर रहे हैं, छोटे किसानों से लीज पर लैंड ले रहे हैं। और छोटे किसानों का क्या हो रहा है, छोटे किसान वहीं पर कंपीट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि जो बड़ी कंपनियां हैं वो छोटे किसानों के साथ कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आना चाहते। क्यों नहीं आना चाहते? जैसे मैंने आपको पहले ही बताया, इसमें कंपनी की दोष नहीं है, वो उतना खर्चा नहीं करना चाहते, वो यहाँ पर किसान के भलाई के लिए नहीं आए, वो सरकार का काम है, है ना। तो आप देखिए कि छोटे किसान कंपीट नहीं कर पाते तो वो अपना जमीन दे देते हैं बड़े किसानों को, और जमीन को किसी और को देकर वो काम ढूंढने निकलते हैं कहीं और, कहीं और, चाहे वो शहर हो या गांव में ही कोई और काम। और आप जानते हैं मोदी सरकार के टाइम पर काम का क्या हुआ है, रोजगार के अवसर का क्या हुआ है, बिल्कुल गोल हो गए हैं, जीरो है, कम हो गया है। पिछले छह सालों में काम के अवसर घट गए हैं। तो साफ है कि छोटे किसान के लिए बहुत ही बुरा हुआ है। कभी-कभी छोटे किसान क्या करते हैं, लालच में आ जाते हैं, उनको भी चाहिए कि ये अगर मैं ये बड़े किसान जो आलू पैदा कर रहे हैं या जो भी चीज पैदा कर रहे हैं वो मैं भी कर लूं तो मुझे भी फायदा होगा, क्योंकि इस पे रिटर्न अच्छा है। अब क्या होता है, बड़े किसान का जैसे पूरा जो उपज है वो पेप्सी ने या किसी कंपनी ने खरीदा नहीं, जितना जरूरी था, जितना कॉन्ट्रैक्ट किया है उतना ही खरीदा, बाकी रह गया या बीज रह गया, वो बेच देते हैं मार्केट में। तो मार्केट में काले बाजार में ये बीज मिल जाते हैं कभी-कभी। छोटे किसान कभी-कभी क्या होता है, उसको खरीद कर खुद पैदावार करने की कोशिश करते हैं, खुद जाकर बेचने की कोशिश करते हैं आ, किसी बड़ी कंपनी को, बड़ी कंपनी लेते नहीं है। ऐसे क्या हुआ है, गुजरात में नौ ऐसे किसान जो पेप्सी का रजिस्टर्ड आलू का बीज लेकर कॉन्ट्रैक्ट के बिना, परमिशन के बिना आलू उगा रहे थे। अब आप देखिए कि जो ये नौ किसान हैं, इनका औसत जो लैंड का साइज है, जमीन का साइज है, वो तीन से चार एकड़ का है। आलू उगाकर भी पूरे सीजन में वो ज्यादा से ज्यादा एक लाख रुपए उससे बना रहे थे। पेप्सी ने उनके खिलाफ केस फाइल किया 2019 में, केस फाइल किया। और क्या केस फाइल किया? पेप्सी ने फाइल किया कि हर एक को एक करोड़ से ज्यादा जुर्माना देना पड़ेगा। आप सोचिए, छोटा किसान एक करोड़ से ज्यादा जुर्माना देगा। खैर, किसान के जितने भी यूनियन है वो साथ में आ गए किसानों के, और पेप्सी ने भी वापस ले लिया अपना केस, इसलिए ये पूरी तरह गया नहीं। लेकिन आप बात समझिए कि पेप्सी क्यों करना चाह रही थी ये। पेप्सी के का यहाँ पे दोष मैं नहीं दूंगा, क्योंकि पेप्सी भी अपना अपना बिजनेस देख रही है, अपना मुनाफा देख रही है। उनको लग रहा है कि भैया हमारा जो रजिस्टर्ड आलू का बीज है, जो हमने खरीद कर या पैदा किया है, जिससे ऐसे बड़े आलू होते हैं, अगर ये मार्केट में फ्री में बिक जाए तो कोई भी बनाएगा, कोई भी हमें नहीं बेचेगा, तो हमें भी अपना जो राइट है इसको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा। और इसीलिए पेप्सी ने केस दर्ज किया। ये बिजनेस का मामला है भैया, ये बिजनेस का जो मामला होता है ना, इसमें कोई दान नहीं होता है, ये मुनाफे का मामला है। जब भी कोई देखता है वो पैसा देखता है, भलाई नहीं देखता है गरीब का। ये उनकी उनका धर्म है, यही है बिजनेस का धर्म, यही बिजनेस के उसूल है, आप इसको गलत नहीं कह सकते। खैर, आप देखिए कि नए कानून में क्या हो रहा है। नए कानून में कॉन्ट्रैक्ट अगर साइन किया हो या कोई विवाद हो किसान और कंपनी में, तो आप किसान कोर्ट में नहीं जा सकते, किसान कोर्ट तक नहीं जा सकते। वहीं पर एसडीएम के ट्राइब्यूनल में तय होगा कि क्या लेना है, क्या करना है। अब आप सोच लीजिए, ऐसे में किसान को न्याय मिलेगी या नहीं, आप पर छोड़ देता हूं। सबसे ज्यादा अगर वो छोटे किसान हो तो आप पर छोड़ देता हूं मैं कि उनको न्याय मिलेगा या नहीं। खैर, हो सकता है कि मोदी सरकार मान जाए और किसानों पर कृपा करके संशोधन कर दे कानून में और कहे कि ठीक है, आप न्यायालय जाइए। अब आप देखिए, आप जानते हैं कि हमारे कोर्ट्स में कितने केस पड़े हुए हैं, बैकलॉग कितना है, कोई भी केस लड़ते लड़ते कितने साल निकल जाते हैं। एक तरफ है छोटा किसान, उसका वकील जो कि वहीं का कोई होगा, कम पैसे लेने वाला वकील, और दूसरी तरफ बड़ा कंपनी जिसके पास दसियों, दस दस बीसियों बड़े बड़े वकील हैं, सूट बूट वाले वकील हैं जो एक एक पेशी के पांच दस लाख रुपए लेते हैं। क्या ये बराबर की लड़ाई है? क्या आप कह सकते हैं कि बराबर की लड़ाई है कॉन्ट्रैक्ट में? कोई विवाद हो तो? खैर, यही है असलियत ContractFarming के। पूरे देश में यही हुआ है, पूरे दुनिया में भी यही हुआ है। इसीलिए किसान ContractFarming नहीं चाहते हैं, उसके खिलाफ खड़े हुए हैं। सिर्फ बड़े किसान नहीं, छोटे किसान और भी ज्यादा खिलाफ है, क्योंकि वो जानते हैं कि ContractFarming एक बार आ गए तो उनको अपने खेत से हाथ धोना पड़ेगा और जहां वो खेती कर भी पाएंगे वहां पर भी वो गुलाम बन जाएंगे कंपनियों के। और ये सिर्फ किसानों की बात नहीं है, ये आप समझ लीजिए, ये हमारे देश की खाद्य सुरक्षा की भी बात है, क्योंकि बड़ी-बड़ी अमेरिकी जो एग्री बिजनेस की कंपनियां हैं वो हमारे देश में अनाज बेचना चाहती है। वहां पर बाकी चीजें उगते नहीं है, गेहूं वगैरह उग जाता है, वो हमारे यहाँ पे बेचना चाहते हैं, गेहूं हुआ या मेज जो भुट्टा होता है वो बेचना चाहते हैं, और हमें चाहते हैं कि हम वो इंपोर्ट कर ले और वो जो खरीदना चाहते हैं वो सस्ते में हम उनको बेचें। हम सस्ते में बेचेंगे जो वो चाहते हैं और वो धान वगैरह हमको महंगे दामों में बेचेंगे। यही उनका खेल है। ये अगर आप देखें तो ये कानून, ये काले कानून सिर्फ किसान विरोधी नहीं, देश विरोधी भी है, इसलिए आपको भी इसका विरोध करना चाहिए। NewsClick के वीडियोस लाइक कीजिए, देखिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए ताकि सबसे पहले आपको पता चले जब हमारा नया वीडियो आ गया हो।